हाय एवरीवन, मैं Sushmita Tripathi स्वागत करती हूँ आप सभी का bankers way, जो कि बैंकिंग का सबसे तेज़ी से बढ़ता हुआ चैनल है। स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। शुरू करते हैं सेशन को। और ठंड बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती ही जा रही है, हद कर दी है ठंड ने, देख सकते हो आप लोग। ओके, तो मैं इतना सब पहन के और घर में बैठी हुई हूँ, still I am feeling cold. तो फिर सोचो जिन लोगों के पास में घर नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, उनका क्या होता होगा। इसलिए सभी लोग एक काम करना यार, क्या काम करोगे कि अगर आप लोगों को कोई भी ऐसा दिखता है जो कि आपको लगता है कि इसे मदद की ज़रूरत है और इसे आप किसी भी तरह से मदद कर सकते हो, तो उसकी प्लीज़ मदद करना। छोटे मोटे कंबल देकर, छोटे मोटे कपड़े देकर, बट करना ज़रूर, because ये ठंड यार बहुत भयानक हो रही है इधर यूपी साइड में, आप लोग देख ही रहो। खैर चलो शुरू करते हैं हम लोग सेशन को। और एक एक बार सब लोग ज़रा गुड मॉर्निंग तेज़ी से लिखा करो, थोड़ा सा जोश में रहा करो, ठीक है? इतने जोश में रहा करो कि लगे कि हाँ भाई चल ठीक है, सही है। <coughs> चलो तबीयत ठीक है। मुझे लग मैं बारह महीने में छः महीने में तबीयत में ऐसे उतार चढ़ाव आते रहते हैं, because मुझे थ्रोट इन्फेक्शन बहुत जल्दी होता है। एनीवे चलो शुरू करते हैं सेशन को। सब बढ़िया, सब सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, तो एक एक बार बता दो, सेशन को शेयर मार दो, बाकी जगह भी बांटे आओ। ओके, रोज नहा के आया करो। अच्छा हाँ, चाहते क्या हो मैडम? मतलब सुबह सुबह तुम लोगों को खबर मिले आज सिक्स एम नहीं हो पाएगी क्योंकि मैडम परलोक सिधार गई। <laughs> तो चाहते क्या हो तुम लोग? हद हो गई। मतलब कोई तुम्हारा हितैषी नहीं है, कोई तुम्हारे बारे में अच्छा नहीं सोच सकता, समझ रहे हो तुम लोग? बहुत खतरनाक है। चलो भाई शुरू करते हैं सेशन को हम लोग। और एक बार जो मैंने आपसे कहा, एक एक बार शेयर मार दो, कुछ नुकसान नहीं होता है शेयर मारने में। मैडम की दुआ मिलती है, मैडम की दुआ से जल्दी आप लोग बन जाओगे पीओ, ठीक है? तो मैडम की दुआ लेते चलो और सेशन को बांटते चलो सभी लोग, ठीक है? और भाई एक और बात, जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो क्या करते हैं, जो पर्सनल पे मैसेज करने लगते हैं टेलीग्राम वगैरह पे, तो बच्चों पर्सनल पे मत किया करो यार, मैं बता रही हूँ तुम्हें, पर्सनल पे करने का कोई मतलब ही नहीं होता है, कोई फ़ायदा वायदा नहीं होता है। ग्रुप में ही पूछा करो, वो मुझे ज़्यादा एक्टिव लगते हैं लोग कि हाँ भाई चल ग्रुप में है तो सही है, बता देते हैं। पर्सनल पे होता है तो टीम हैंडल करती रहती है, वो कुछ रिप्लाई भी नहीं करेगी आपको। ओके <clears throat> ये अभी मैं यस ओके देखो मोटिवेशन हमारा आज का मोटिवेशन क्या कहता है, don't let yesterday take up too much of today, ठीक है? पुराना भूल जाओ भाई और आज ही जो है ना उसे देखो, आगे बढ़ो। जो भी हुआ पुराना, अच्छा हुआ बुरा हुआ, अच्छा हुआ तो सोच के खुश होते रहो, मैंने ये किया था, मैंने वो किया था, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, नहीं। या बुरा हुआ, मेरे साथ तो ऐसा हो गया, मेरे साथ तो वैसा हो गया, ये सब नहीं सोचना है। आपको क्या सोचना है कि आगे हम लोग क्या कर सकते हैं, आगे इसको कैसे बेटर कर सकते हैं। अगर अच्छा था तो और अच्छा करना है, बुरा था तो उसे भी अच्छा करना है। बस हमें एक चीज़ पे फोकस करना है, we need to do good, अच्छा करना होगा हमें कैसे भी कुछ भी करके। ओके, मेरा भी नाम लीजिए अंजलि, तुम्हारा नाम मैं तुम्हारी घर पे बात करती रहती हूँ, तुम्हें बताई तो थी मैं, इतनी बातें मैं तुम्हारी घर पे करती रहती हूँ और तुम ये सोचते हो कि मैं सेशन में तुम्हारा नाम नहीं ले रही हूँ। सोचो मेरे घर पे सब लोग तुम्हें जान रहे हैं, समझ रहे हो बात को, बहुत बड़ी बात है, है कि नहीं। <clears throat> चलो अब जरा हम लोग वार्म अप हो जाया जाए। ओके, अब जरा हम लोग वार्म अप होने की कोशिश करी जाए फटाफट। <coughs> देखो, हम्म, मेरा वार्म अप यहाँ रहा। सबसे पहले आपसे पूछ रहा है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक ने जो है अभी अभी कितने रुपए का लाइन ऑफ क्रेडिट एक्सटेंड किया है उज्बेकिस्तान को? 448 मिलियन, 18 मिलियन, 400 मिलियन या कुछ भी नहीं? क्या आंसर होगा? जल्दी आंसर्स करिएगा। शेयर कर दिया, वेरी गुड, मैं भी शेयर कर दी। अंशु शांडिल्य, तुम्हारा भी नाम आज से मैं घर पे लूंगी, अपने घर पे बात किया करूंगी कि मेरे क्लास के बच्चे हैं अंजलि, अंशु, कीर्ति सागर, शायरी, तिलोक, ज्योति, कार्तिक, सबकी मैं बात करूंगी, ठीक है। तुम लोग घबराओ नहीं, रिकॉर्डिंग भेज दिया करूंगी। देखो तुम भी क्या याद करोगे यार। चलो इसके आंसर्स करो। The answer will, yes, answer आपका क्या है? 448 मिलियन, ठीक है। और हमने क्या पढ़ा था कि जो टोटल अमाउंट है ना, जो टोटल अमाउंट हो गया है, इन्होंने जो एलओसी पे दिया हुआ है कंट्रीज को अलग-अलग, ये 26.9 बिलियन डॉलर तक हो चुका है, ठीक है। 26.9 बिलियन डॉलर तक कंप्लीट एग्जिम बैंक ने दे रखा है अलग-अलग बैंक्स को। अच्छा, एग्जिम बैंक क्या होता है? EXIM bank is export import bank. इसके साथ में जरा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा कि ये जो एग्जिम बैंक होता है, इसका काम होता है कोई भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट में है तो इसको फाइनेंस प्रोवाइड करना होता है। दूसरी चीज ध्यान रखो, ये स्थित होता है आपका मुंबई में, 1982 से काम करना शुरू किया है और अभी फिलहाल में जो हेड हैं ये हैं डेविड रस्किन्हा। कौन है? डेविड रस्किन्हा फिलहाल के उस सॉरी एग्जिम बैंक के हेड हैं। अब तुम लोग एक बात बताओ जरा कि एक, अ, ये उज्बेकिस्तान के कौन प्रेसिडेंट है? तुम लोग कभी मेरा जवाब नहीं देते हो यार, ठीक है। उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट कौन है? चलो अगला क्वेश्चन देखो। <clears throat> इतनी सुबह सुबह मैं जग जाती हूँ, यही बहुत है, नाश्ता बहुत दूर की बात है। कोई मुझे इतनी सुबह नाश्ता दे तो मैं उसके पैर छू लूंगी। देखो, 9th edition of mountain summit कहाँ पर हुआ है? दिल्ली, नैनीताल, देहरादून या Kutch? What is the answer? फटाफट आंसर्स करो।
जल्दी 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 आंसर्स करो। क्वेश्चन बहुत आसान पूछा है बच्चों, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है माउंटेन समिट जो है हुआ कहाँ पर था? Hello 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 hello, yes the answer will be, सबसे पहला answer generally I can see सबसे पहला आंसर किसका आता है, तो there is just one girl जिसका पहला आंसर इन जनरल आता है, ठीक है। तुम लोग बताओ किस बच्ची का पहला आंसर आता है। द आंसर इज देहरादून, ठीक है, इसका आंसर देहरादून होगा। अच्छा, नैनीताल में पहला माउंटेन समिट हुआ था कब? 2011 में, और देहरादून में अभी नौवां माउंटेन समिट हुआ है। देहरादून यानी कि उत्तराखंड में आ जाओ। अच्छा, उत्तराखंड की हम बात कर ले तो उत्तराखंड में बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पहली बार हो रही हैं, जैसे कि मॉस गार्डन आपको याद होगा यहाँ पहली बार खोला जा रहा है, लिचन पार्क यहाँ पे पहली बार खोला गया था, गैरसैंण यहाँ की समर कैपिटल बना दी गई है, ठीक है, स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर यहाँ बनाया गया है। ओके, एक और चीज़ क्या नया हुआ है बताइएगा। इतनी चीज़ें तो मैंने आपको बता दी। सबसे बड़ी बटरफ्लाई भी यहाँ देखी गई है, गोल्डन बर्डविंग, है ना। अब आप लोग मुझे ये बताइएगा, एक हाल की चीज़ हमने पढ़ी थी जो मैं नहीं लिखी हूँ यहाँ पर, ये क्या हुआ था? हाँ, बस आज हिंदी में नहीं है क्वेश्चन, उसके लिए आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, कल से हिंदी में भी रहेंगे, ठीक है। I was not very well, मतलब <clears throat> बहुत ज़्यादा सही नहीं फील कर रही थी तो मैं नहीं कर पाई थी, बस आज नहीं है, कल से आपको हिंदी में क्वेश्चन मिलेगा। इनफैक्ट कल से आपको जितनी थ्योरी होगी वो भी हिंदी में मिलेगी, ठीक है। चलो इसके आंसर्स करो। शवकात मिर्जोयेव प्रेसिडेंट। देखो माय क्वेश्चन इज कि यहाँ पे एक, अ, मैंने चीज़ छोड़ दी है जो अभी एक दो दिन पहले की हमने पढ़ी है, ठीक है। हाँ चलो देखो, अ, ये तुम लोग देख के बताते रहना क्या मैंने छोड़ दिया। जब मैं छोड़ देती हूँ तो तुम लोग भी भूल जाते हो। अभी अभी कौन सा माउंटेन है जिसकी जो पीक है वो बढ़ गई है, यानी उसका हाइट जो बढ़ गया, दैट वाज माउंट एवरेस्ट, ठीक है, इट वाज माउंट एवरेस्ट, ठीक है, पॉइंट एट सिक्स मीटर से बढ़ा है, eight eight four eight point eight six is the new height, ठीक है। तो ये सारी बातों को ज़रा आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और एक और बात, कौन ऐसी थी, एक और चीज़ को ज़रा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा कि कौन सी ऐसी, अ, बच्ची या कौन सी ऐसी ट्राइबल गर्ल थी जो कि सबसे कम उम्र में सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर चढ़ने वाली और छः कॉन्टिनेंट्स की पीक पे चढ़ने वाली है, तो दैट वाज मालवत पूर्णा, ठीक है, मालवत पूर्णा। और ये कहाँ को, ये ट्राइबल गर्ल है, ये कहाँ को बिलोंग करती हैं? She belongs to Telangana, she belongs to Telangana. International mountain day कब होता है? इलेवन ऑफ दिसंबर, ठीक है, यस। चलो आगे बढ़ा जाए हम लोग।
अब देखो कौन सी शिप लॉन्च की गई है प्रोजेक्ट 17 ए प्रोग्राम के अंडर? ऐरावत, हिमगिरी, सुजीत, कनकलता बरुआ। ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो, आपसे क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि कौन सी शिप है जिसको लॉन्च किया गया है प्रोजेक्ट 17 ए के अंडर? ऐरावत, ऐरावत, हिमगिरी, सुजीत, Kanaklata Barua. What is the answer? जल्दी जल्दी आंसर्स करो फटाफट। हाँ भाई, keep on answering, keep on answering, keep on answering. हाँ देखो इसका आंसर क्या होगा, ये लॉन्च किया गया था हिमगिरी को। ठीक है, हिमगिरी लॉन्च करी गई थी, वेरी गुड। निजू मोनी बोरा, धर्मेंद्र, वसुंधरा, वसुंधरा कहाँ थी? फिर कार्तिक, सरस, दिव्या रॉय, वीर प्रसाद, लखवीर, दिव्या ज्योति। ये देखो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा हिमगिरी प्रोजेक्ट 17 ए के अंडर। अच्छा, प्रोजेक्ट 17 ए के अंडर जरा आप लोग अपना अपने दिमाग में रखिएगा, इसके अंदर आपकी तीन जो है शिप्स को जी आर एस सी देने वाला था और चार शिप को मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स देने वाले थे। ठीक है ना, तो ये बातों को जरा ध्यान रखिएगा। ये जो तीन शिप जी आर एस सी देने वाला था, इसमें पहली कौन सी है? पहली आपकी है Himgiri. Keep it in your mind. अच्छा, जी आर एस सी कहाँ पर? कोलकाता। जी आर एस सी के हेड रियर एडमिरल वी के सक्सेना। ठीक है, सारी बातों को याद रखो बच्चों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस एग्जाम में आपसे बन सकते हैं। ऐरावत की मैं बात करूं तो ऐरावत को मिशन सागर में यूज किया गया था। अभी अभी जो मिशन सागर सेकेंड हुआ है उसमें ऐरावत को यूज किया गया था ताकि ये जो भी किट्स हैं, जो भी हेल्पफुल किट्स हैं, इसको क्या किया जा सके, इसको अपने आसपास की नेबरिंग कंट्रीज को दिया जा सके। ठीक है, फिर देखो सुजीत, सुजीत के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। ठीक है, ये ओपीवी है, ठीक है, ऑफशोर पेट्रोल वेसल। कनकलता बरुआ, इसको भी दिया था जीआरएसई नहीं, जीआरएसई नहीं इसको बनाया था, और इसको दिया था इंडियन कोस्ट गार्ड को। कनकलता बरुआ है क्या बेसिकली? ये फास्ट पेट्रोल वेसल है। टोटल पांच फास्ट पेट्रोल वेसल बनने थे जो जीआरएसई इंडियन कोस्ट गार्ड को देता, ये उसमें की लास्ट सीरीज थी। ठीक है ना, ये सारी की सारी बातों को ध्यान में रखे रहिएगा। ये फास्ट पेट्रोल वेसल की लास्ट सीरीज में थी जो जीआरएसई ने आईसीजी को दिया था। ओके, चलो अगला देख लें। अब देखो ओला 2400 करोड़ कौन से राज्य में निवेश करने वाली है? Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Tamil Nadu, Gujarat. What is the answer? GRSE क्या होता है? Garden Reach Ship Builders Limited, ship ship builder and engineer limited. Basically ship manufacturing का काम करते हैं। और अभी हमने क्या कल बात करी थी कि अभी क्या हुआ है, ये लोग कुछ दिन पहले ही अपनी सौवीं शिप को जो है कंप्लीट किए थे। ओके, ये लास्ट ईयर आरआरबी में आपसे पूछा भी गया था।
चलो आंसर्स करो, आंसर्स करो फटाफट। यस, इसका आंसर होगा तमिलनाडु। इन्होंने 2400 करोड़ रुपए जो है तमिलनाडु में निवेश किए हैं और ये क्यों किया गया है? ताकि यहाँ पे स्कूटर फैक्ट्री को बनाया जा सके। ठीक है, scooter factory, largest scooter factory आप लोग कह सकते हो भारत की यहाँ बनने के लिए तैयार हो रही है, जिससे कि कहा जा रहा है दस हजार से ज़्यादा जॉब्स क्रिएट होंगी। ठीक है, और इससे देखो जैसे ये हमारे देश की हेल्प कर रहा है, सिमिलरली ये और कहाँ की हेल्प कर रहा है, न्यूजीलैंड की। न्यूजीलैंड में भी जो है ये अपना जाके निवेश कर रहा है और वहाँ पे भी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री खोलेगा। अब इससे न्यूजीलैंड को क्या मदद मिलेगी? न्यूजीलैंड को ये मदद मिलेगी कि ये इनका जो अपना एम है 2025 तक कार्बन न्यूट्रल होने का, ये इसको कंप्लीट कर सकेंगे। ठीक है, क्या कर सकेंगे? कार्बन न्यूट्रल हो सकेंगे। कब तक? 2025 तक। तो ये बातों को जरा ध्यान में रखिए रहिएगा। इसका आंसर था तमिलनाडु। तमिलनाडु ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ में पार्टनरशिप करके और अपने वहाँ वहाँ पर एडवांस्ड मैन्युफैक्चरिंग हब भी शुरू किया है। ठीक है, शुरू करने को कहा है। तमिलनाडु के सीएम आपके हो जाते हैं ई पलानीस्वामी। ठीक है, तमिलनाडु के आपके सीएम हो जाते हैं ई पलानीस्वामी और गवर्नर आपके हो जाते हैं बनवारी लाल पुरोहित। ठीक है, गवर्नर हैं आपके बनवारी लाल पुरोहित। ओके, ई पलानीस्वामी को कुछ दिन पहले जो है पॉल हैरिस अवार्ड भी दिया गया था। ठीक है ना, ध्यान रखे रहना, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है बच्चों, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। पॉल हैरिस अवार्ड इनको दिया गया था। अच्छा, एमपी की अभी अभी दो, दो ऐसे शहर हैं, कौन कौन से? ग्वालियर और ओरछा। इनको किस में इंक्लूड किया गया? इनको इंक्लूड किया गया वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज में। यूपी, यूपी पीएम स्वनिधि में टॉप किया था, अगर आप लोगों को ध्यान हो, ये पीएम स्वनिधि में टॉप किया हुआ था। इसके साथ में हम लोग गुजरात देख रहे हैं, तो गुजरात से रिलेटेड तो बहुत कुछ अभी कच्छ में आपको याद होगा, कच्छ में हम लोगों की प्रधानमंत्री जी प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किए हैं, जिसमें कि डेयरी ऑपरेटिंग मशीन भी बन रही है, जो कि डेयरी में प्रोसेसिंग करेगा, साथ ही साथ में पैकेजिंग करेगा। इसको 121 करोड़ रुपए में बनाया जा रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ध्यान रखे रहना। फिर आपका गुजरात में जो है सबसे बड़ा कार्डियक हॉस्पिटल बनाया गया है, इसको भी जरा ध्यान रखिएगा, ये भी बन सकता है। इसके साथ ही साथ में यहाँ पे और क्या लॉन्च किया गया था गुजरात में? गुजरात में आप लोगों का गिरनार रोपवे लॉन्च किया गया था, जिसको लॉन्गेस्ट टेम्पल रोपवे बताया गया था। ओके, ये भी आपका गुजरात में ही था, इसकी भी कीमत आपकी 121 करोड़ थी। साथ ही साथ में बस एक और बात को आप लोग ध्यान रखो गुजरात से रिलेटेड, कि जो गुजरात है यहाँ पर आपका किसान सूर्योदय मिशन भी शुरू किया गया है। ठीक है ना, व्हाट इज किसान सूर्योदय? जितने भी किसान हैं इनको 16 घंटों के लिए लाइट प्रोवाइड करी जाएगी। ठीक है, keep all these things in your mind, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना, यस यस, चलो अगला देख लो। सेबी ने हाल फिलहाल में एक नया डिपार्टमेंट खोला है जिसका क्या नाम है? सीएफओ, सीएफआईडी, सीएफडी या कुछ भी नहीं? जल्दी आंसर्स करिएगा, जल्दी जल्दी सब लोग आंसर्स करो, जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट। सेबी जो नया डिपार्टमेंट खोली है इसका नाम क्या है?
हाँ देखो अभी आपको कल ही मैं आपसे बात कर रही थी, जो भी प्रोमोटर फ्रॉड है इसको चेक करने के लिए, जो भी आपके प्रोमोटर्स फ्रॉड है इनको चेक करने के लिए सेबी ने एक नया डिपार्टमेंट खोला है और इसका नाम क्या है, कॉरपोरेशन फाइनेंस इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। ठीक है, क्या नाम है, कॉरपोरेशन फाइनेंस इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। ठीक है, ये सेबी का आपका नया अपना डिपार्टमेंट खुला है। ठीक है ना, ध्यान में रखे रहना सब लोग, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ ये डिपार्टमेंट करेगा क्या, बेसिकली चेक करेगा चीज़ों को। इसको, अ, किया गया बिकॉज डाइवर्ट कर देते फंड, ठीक है, फंड्स को जैसे आप लोग कह सकते हो गलत तरीके से डाइवर्ट कर देना, उसका गलत यूज कर देना। एग्जाम्पल में आप लोग देख सकते हो D H F L, Cox and King, Vijay Mallya, ऐसे बहुत लोग हैं जो जनरली मिल जाएंगे आपको। ठीक है, खैर ये जो नया डिपार्टमेंट है इसको हेड कौन करेंगे, इसके हेड कौन होंगे ये आपसे पूछा जा सकता है। तो ये सेबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है नागेंद्र परख, वो इसको हेड करने वाले हैं। ठीक है, नागेंद्र परख ये इसको हेड करने वाले हैं। इन बातों को जरा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा, एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। ओके, अब देखो इनका जो मेन होगा, इनका जो मेन एम होगा वो क्या होगा। बेसिकली इनका जो एम होगा ये होगा कि छोटी मोटी कंपनी से लगाए बड़ी बड़ी कंपनी तक जो भी प्रमोट कर रहा है, जो भी कंपनी के लिए कुछ कर रहा है, उस पर एक चेक रखे रहना। उसके अलावा देखो आप लोग ये हैंडल करेगा अगर कभी भी मिसअप्रोप्रिएट हो रहा है फंड का, कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन हो रहे हैं उसको देखने का काम करेगा। ठीक है, कहीं पे भी अगर फॉरेंसिक ऑडिट की नीड है तो वहां पे जाएगा। ये सारे काम करने के लिए सेबी ने इन्हें बनाया है। ओके, सेबी के जो हेड होते हैं ये हो जाते हैं आपके अजित त्यागी। ओके, सिचुएटेड कहाँ पर है, मुंबई में। एक्ट कब का है, 1992। बनाया कब गया था, 1988। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर होते हैं 9। ठीक है, यस, इन सारी बातों को ध्यान में रखना बच्चों, ये सब एग्जाम, एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं, सबके सब इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो सब बढ़िया, सब कुछ हो गया, अब आगे बढ़ा जाए। अगर आपको अभी तक की चीजें सब समझ आई है तो एक एक बार बता दो और मैडम को एक एक थम्स अप दिखा दो कि एवरीथिंग इज ओके। सभी लोग एक एक बार बता देना, ठीक है, सब कुछ बढ़िया है तो एक एक बार बताओ, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, आज की क्लास को कंटिन्यू करते हैं। एवरीथिंग ओके, चलो। देवी, अंजलि, राज, फिरदौस, पीकू, वेवोल, सविता, सभी, मनप्रीत, अवंतिका, अंजलि, फिरदौस, प्रीति, अंशु, एवरीवन, सब ठीक तो है? हाँ भाई, ओके, आगे बढ़ा जाए फिर। ओके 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 ओके, यानी सब बढ़िया है। <clears throat> अब खबरों की सिलसिलों पे चलते हैं, ठीक है।
देख लो भाई, ये आपका बैच है, ऐसे और भी तमाम बैचेज हैं जो हम लोगों के मिल जाएंगे आपको, कहाँ पर, Unacademy पे मिल जाएंगे। देख लो ये चार हम लोग पढ़ा रहे हैं यहाँ पे आपको, और भी बहुत सारी बैचेज हैं। और अगर आप Unacademy पे भी जाके सर्च करोगे तो टॉप टेन फिफ्टीन एजुकेटर्स में हम लोग सभी लोग हैं, ठीक है। सर लोग तो इनफैक्ट बेस्ट एजुकेटर्स हैं। मेरा भी आप देख लोगे तो जीए में काफ़ी अच्छी पोजीशन, ओके। तो if you want to come and join, अगर आप चाहते हो ज्वाइन करना तो आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए ये कोड का यूज़ करना होता है, because इतनी स्ट्रॉन्ग सारे के सारे सभी बेस्ट एजुकेटर्स आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर पढ़ा रहे हैं, एक ही जगह पर पढ़ा रहे हैं। You will also feel good. एक बार आप लोग जो है ना आकर देख लो, फीडबैक आप लोग खुद ले लेना किसी भी जान पहचान वाले से कि भाई सही है कि नहीं, करने लायक है कि नहीं बैच, आप लोग पूछ सकते हो, उसके बाद ज्वाइन कर लेना फीडबैक लेने के बाद, ठीक है। देख लेना एक बार, ओके। तो ये कोड लगा लेना ए वी पी टेन, इसको लगाओगे तो टेन परसेंट ऑफ होता है आपका। साथ ही साथ में जितनी भी क्लासेस चल रही हैं, मेरी क्लास चलती हो या किसी भी और फैकल्टी की क्लास चलती हो, कोई भी और सब्जेक्ट की, बैंक का कोई सा भी कोर्स चलता हो, केवल S B I P O नहीं, चाहे वो आई बी पी एस का हो, एस बी आई का हो, जो भी कोर्स हो वो आप लोग कर सकते हो बहुत आराम से, ठीक है। अगर मुझे अभी तक Unacademy पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना, Sushmita Tripathi नाम से मैं मिल जाऊंगी, ठीक है। इस नाम से मैं आप लोगों को मिल जाऊंगी, आप लोग मुझे फॉलो कर लेना, ठीक है ना। चलो अब आगे बढ़ा जाए हम लोग। हाँ, जीए की क्लास कल हुई थी दो बजे, लेकिन ये जो मेरा ये पेन देख रहा हूँ ना, पेन कल वर्क नहीं कर रहा था तो बहुत अच्छे से नहीं हो पाई थी, केवल फोर्टी मिनट्स की क्लास हो पाई थी, ठीक है। चलो खैर आज आप लोग देख लेना, आज अच्छे से क्लास हो जाएगी। My pen was not working इसलिए नहीं हो पाई थी। नो चलो भाई खबरों की तरफ चलते हैं। सबसे पहली खबर को देखो, हमारे जो फिनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, इन्होंने तेईसवीं मीटिंग करी है एफएसडीसी की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। ओके, देखो जैसा हम लोग देख सकते हैं कि इन्होंने क्या किया है, एफएसडीसी की मीटिंग करी है, ठीक है। कौन सी मीटिंग? तेईसवीं मीटिंग की है। सबसे पहली बात कि यार ये एफएसडीसी होता क्या है, तो देखो एफएसडीसी की बात हम लोग कर लें, इसका मतलब होता है financial stability and development council, ठीक है। इसका मतलब होता है financial stability and development council, okay. ये आपका एफएसडीसी होता है। अब देखो इसका बेसिकली काम क्या होता है, इसको आइडिया आया था कि ये बनाना चाहिए। सबसे पहली बार ये सजेस्ट करने वाले रघुराम राजन जी थे दो हज़ार आठ में, उन्होंने सजेस्ट किया था कि इसको बनाना चाहिए। दो हज़ार दस में तब के जो फाइनेंस मिनिस्टर थे प्रणब मुखर्जी, उन्होंने इस पे हाँ करी थी, फिर जाकर ये बनाया गया था, ठीक है। ये जो काउंसिल है ये इंडिया का इनिशिएटिव था ताकि हम लोग जो भी पुराने लेवल पे हम लोग के वहाँ जिस भी किस्म के आपका फ्रॉड हो किया हो या कुछ भी हो सका उसको दूर कर सके और आगे बेहतर तरीके से बढ़ सके, ठीक है। तो इनकी काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी होती हैं, जैसे फिनेंशियल स्टेबिलिटी को देखना होता है, कोऑर्डिनेशन देखता रहता है, लिटरेसी को देखता है, फिनेंशियल इंक्लूजन कैसे बढ़ाना है, ऐसे काफ़ी सारे काम के लिए इसको बनाया गया हुआ है। ओके, तो इसी पूरी पूरी जो अध्यक्षता की गई है अभी इनकी, सॉरी अभी अभी इनकी चेयरमैनशिप अध्यक्षता जो की गई है ये निर्मला सीतारमन जी के द्वारा की गई है, जो कि हमारे फिनेंस मिनिस्टर हैं। ठीक है, नाउ जो मीटिंग था इन्होंने रिव्यू किया है मेजर मैक्रो इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स और financial stability issues with special reference to vulnerability related issues. ठीक है, तो जो भी दिक्कतें वाली बातें हैं, क्यों ऐसा हो रहा है, उसको हम लोग कैसे स्ट्रेंथन कर सकते हैं, क्या क्या हमें और मजबूत कदम लेना चाहिए कि हमारा देश आगे निकल सके, ऐसी काफ़ी सारी मुद्दों पर इन्होंने बैठ करके चर्चा करी है आपस में। ओके, अब जरा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा कि ये अगर आपसे पूछा जा सकता है कि ये कौन सी ऐसी इंटरनेशनल बॉडी है जिसके साथ कोऑर्डिनेट करके चलने की कोशिश करता है, F A T F, financial action task force, जो कि स्थित होता है पेरिस में और इसके अंदर सदस्य होते हैं 39। ठीक है, तो ये एफ ए टी एफ के साथ में जो है चलता रहता है और जो भी फाइनेंस मिनिस्टर डिसाइड करते हैं टाइम टू टाइम उसकी उसको जो है फॉलो ऑन करना रहता है इसको। ठीक है, तो इन बातों को जरा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा। फाइनेंस मिनिस्टर की मैं आपसे बात करूं तो फाइनेंस मिनिस्टर का जो आपका निर्वाचन क्षेत्र हो जाता है ये राज्यसभा कर्नाटका होता है। ठीक है, ये क्या होता है, Rajya Sabha Karnataka. And all these things are very important जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, अब एक बात बताओ तुम लोग मुझे कि हमारे वहाँ पे जो जीएसटी काउंसिल होती है, जो भी जीएसटी काउंसिल होती है, इसके हेड कौन होती हैं? जीएसटी काउंसिल के हेड कौन होती हैं? फटाफट आंसर लिखो जो भी लोग देख रहे हो। रजत, निधि, तिलोक, फिरदोस और रंजीत, रॉय, राजमयंक, कीप ऑन आंसरिंग। सभी लोग मुझे बताना जीएसटी काउंसिलिंग की हेड कौन होती हैं। धीमे धीमे हो जाते हो तुम लोग, लिखते लिखते बताते बताते फिर थोड़ा सा धीमे हो जाते हो। That would be headed by, yes, ये आपका हेड किया जाएगा सीतारमन जी के द्वारा ही। ठीक है, यानी कि हमारी जो भी फाइनेंस मिनिस्टर है वो ही इसे हेड करती हैं। Okay, yes, keep, keep all these things in your mind. ये सारी की सारी बातों को अपने अपने दिमाग में याद रखे रहना आप लोग। यस यस, खैर चलो अगला देख लेते हैं। के एस यू एम ने अभी अभी K S U M incubated E wire ने टाई अप किया है येस बैंक के साथ में। ठीक है, प्रीपेड कार्ड के लिए। ये आप लोग प्रीपेड कार्ड देख सकते हो किसके साथ में टाई अप किया है, येस बैंक के साथ में किया है। किसने? केसुम ने किया है। ठीक है, अब जरा देखो ये आपसे बोलने की कोशिश क्या कर रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक बात बताना मुझे, व्हाट इज केसुम? कोई मुझे बताएगा व्हाट एग्जैक्टली इज केसुम?
देखो that is Kerala startup mission, भूलना मत इसे, इंपॉर्टेंट है। ई वायर सॉफ्टेक है केरल स्टार्टअप मिशन के अंडर, इन्होंने एक प्रीपेड कार्ड के लिए एसोसिएशन के लिए येस बैंक के साथ में साझेदारी करी है ताकि नेक्स्ट जनरेशन पेमेंट को ये लोग अपने प्लेटफॉर्म पर प्रोवाइड कर सकें। अगर मैं आपसे कहती हूँ नेक्स्ट जनरेशन पेमेंट, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि मतलब आप लोग कह सकते हो कि टेक्नोलॉजिकली बहुत आगे बढ़ना, उसको बहुत आगे कैरी करे रहना। ओके, वही चीज़ आपके सामने लिखा हुआ है कि इन लोगों ने क्या किया, अभी अभी साथ में पैक्ट साइन किया है ताकि क्या कर सके, नेक्स्ट जनरेशन पेमेंट को हम लोग अपने प्लेटफॉर्म पर ला सकें और उसके द्वारा तमाम तरीके की सुविधाओं को लॉन्च की जा सके। अब जैसे आप लोग देख लो, जो को branded digital banking mobile application है, ये आपका कॉमन पब्लिक को हेल्प करेगा और कॉर्पोरेट यानी कंपनीज को हेल्प करेगा कि ये लोन्स प्रोवाइड कर सके, इंश्योरेंस दे सके, कासा अकाउंट खोल सके अपने चैनल पार्टनर्स के जरिए। इसको जो है डेडिकेटेड रूप पे प्रीपेड कार्ड्स प्लेटफॉर्म के जरिए भी किया जा सकता है। ठीक है, केसुम की बात को याद रखिएगा, केसुम जो है आपकी गवर्नमेंट ऑफ केरल की एक सेंट्रल एजेंसी होती है। ठीक है, और ये क्या करी है, इसको ध्यान रखना, ये आपकी 2006 में खोजी गई थी, 2006 में इसको स्थापित किया गया था। हेड ऑफिस होता है तिरुवनंतपुरम। ठीक है, हेड ऑफिस आपका होगा तिरुवनंतपुरम। हो सकता है आपसे एग्जाम में सवाल बना के पूछ लिया जाए, कंफ्यूजन के लिए बच्चों से जनरली पूछ लिया जाता है कि कहाँ पर है ये। ओके, अभी कुछ दिन पहले आप लोगों को अगर ध्यान हो, इन्होंने क्या किया था, <clears throat> यस यस, अच्छा एक बात बताओ मुझे, येस बैंक के अभी फिलहाल में चेयरमैन कौन है? येस बैंक के अभी फिलहाल में चेयरमैन कौन है? जल्दी जल्दी आंसर्स करो। खैर आप लोगों को याद होगा येस बैंक ने एक सुविधा लॉन्च करी थी, लोन इन सेकेंड्स। कौन सी सुविधा थी? लोन इन सेकेंड्स, ये येस बैंक ने लॉन्च करी थी और ये काफ़ी फेमस हुआ था जब इन्होंने लॉन्च किया था। जो भी इनके ऐसे कस्टमर्स होंगे जिनको लोन जल्दी दिया जा सकता है, उनके लिए बेसिकली इसको लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, येस बैंक इस्टेब्लिश्ड कहाँ पर है? मुंबई में। ओके, हेड कौन होते हैं? प्रशांत जी। और इनका जो टैगलाइन होता है ये क्या होता है? एक्सपीरियंस आर एक्सपर्टीज। ठीक है, एक्सपीरियंस आर एक्सपर्टीज। ओके, किसी को कोई दिक्कत दुख परेशानी? ये बातें तो हमने कई बार कर रखी हैं। प्रदीप कुमार, लो प्रदीप कुमार कहाँ गए यार, नया नया नाम रख देते हो तुम लोग, इतने प्यार से नाम ले रहे हो राणा कपूर का, हद कर दी बिल्कुल। एनीवे, नाउ अब एक बात मुझे बताओ, सब सही बता रहे हो, सब सही बता रहे हो। अब एक बात मुझे आप लोग बताइएगा, केरल के चीफ मिनिस्टर कौन होते हैं? Who is the CM of Kerala? Kerala की जो आपकी हेल्थ मिनिस्टर हैं के के शैलजा, के के शैलजा जी को यूएन ने जो है अपने वहां पे बुलाया था ताकि स्पीच दे सके किस तरह से इन्होंने कोविड को हैंडल किया है, और डब्ल्यू एच ओ ने इन्हें सराहा था जिस तरह से नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस को फैलने से रोके हैं, ठीक है। तो ये इनका नाम ध्यान रखिएगा, के के शैलजा। इन्होंने अपने डिपार्टमेंट को बहुत ही बेहतर हैंडल किया है जिसकी सभी लोग अभी तक नाम ले रहे हैं। गवर्नर केरल के आपके आरिफ मोहम्मद खान हो जाते हैं। And who is the CM? CM का नाम आप लोग बताओ। यस, पिनाराई विजयन, ठीक है, ओके, यस, इनके नाम को ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ा जाए हम लोग। अब देखो ऑफशोर पेट्रोल वेसल सुजीत, अब इसको कमीशन किया जाएगा, ठीक है, इसको अब जो है सेना में कमीशन किया जा रहा है। देख लो भाई, इनकी बात कर ली जाए, सुजीत, सुजीत ऐसा नहीं कोई लड़का वड़का है। देखो जैसा हम देख सकते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड शिप जो है सुजीत, ये जो सेकेंड है इस सीरीज में ऑफशोर पेट्रोल वेसल के, इसको बनाया गया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा। गोवा में इसको क्या किया जाएगा, कमीशन किया जाएगा। इंडियन कोस्ट गार्ड ने कहा है कि इसको बनाया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो विजन है मेक इन इंडिया, उसको ध्यान में रखते हुए, और इसको अपने स्वदेशी रूप से बनाया गया है, अपने देश में बनाया गया है। इसको कमीशन कौन करेगा, secretary of defence production Rajkumar ji करने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> अब जरा एक बात और आप लोग ध्यान रखो, अभी आप लोग देखोगे तो लगातार अपने वहां पर ऐसी बहुत सारी चीजों को बनाया जा रहा है। ऑफशोर पेट्रोल वेसल हो गया, फास्ट पेट्रोल वेसल हो गया, बड़ी शिप्स हो गई, बड़े लेवल के मिसाइल्स हो गए। इनको इतना जल्दी डेवलप क्यों किया जा रहा है? इनको इतना जल्दी डेवलप किया जा रहा है बिकॉज हम लोगों के जो देश में है, अभी आप लोग देख सकते हो टेक ऑफ जो चाइना के साथ चल रहा है, तो चाइना का स्टैंड ऑफ इनको फेस करने के लिए ज़रूरी है कि अपने देश में इन्हें बनाया जाता है, बनाया जाए, ठीक है, इसलिए इनको बनाया जा रहा है। साथ ही साथ में हमारी सरकार ने ये भी कहा है कि आगे आने वाले समय तक हम लोग अपने वहाँ पर डिफेंस की सारी की सारी चीज़ों को ही क्या करेंगे, सारी की सारी चीज़ों को हम लोग जो है कमीशन करना शुरू करेंगे, बनाना शुरू कर देंगे, ऐसा कहा है हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने। और इसके लिए ज़रूरी है कि हम लोग जो दूसरों पे निर्भरता है, डिपेंडेंसी है, दूसरों से कुछ भी ले रहे हैं उसको बंद करें। तो आत्मनिर्भर भारत, मेक इन इंडिया को स्ट्रॉन्ग बनाया जा रहा है, सारी कंपनीज अपने वहां पर ही चीज़ों को डेवलप कर रही हैं, ठीक है। अच्छा, मेक इन इंडिया ये प्रोग्राम है कि हमारे वहां पर दूसरी कंपनीज आकर के एफ डी आई करें, ठीक है, दूसरी कंपनीज आके हमारे वहाँ पे एफ डी आई करी। 2014 में इसको शुरू किया गया था। और सबसे पहली कौन सी ऐसी विदेशी कंपनी थी जो made in make in India के अंदर आई थी? ये आपकी शाओमी थी। सबसे पहली बार ये एफ डी आई की थी मेक इन इंडिया के अंदर, ठीक है। हाँ, इसको सभी लोग ध्यान रखे रहिएगा। अब इन्होंने क्या कहा है कि 101 ऐसे इक्विपमेंट्स हैं जो हम लोग दूसरे देश से लेना बंद करने वाले हैं, ठीक है। फिर देखो, अगर मैं आपसे कहती हूँ कि जो डिफेंस का एक्सपोर्ट का टारगेट है ये कितना है, जल्दी जल्दी आंसर्स करना कि भारत के डिफेंस का एक्सपोर्ट टारगेट कितने का है। कुछ दिन पहले ही मैं आपसे बात करी थी। यस, एक्सपोर्ट का टारगेट इन्होंने पैंतीस हजार करोड़ का कर दिया है। भारत के डिफेंस ने अपने एक्सपोर्ट के टारगेट को पैंतीस हजार करोड़ का कर दिया है, ठीक है। और इसके साथ ही में कहा है ये भी कि हम लोग प्रोक्योर करेंगे, अपने वहां पर चीज़ों को बनाएंगे और उसको डबल कर देंगे अगले पाँच सालों में, ऐसा करने की कोशिश करी जाएगी। ये हमारे वहाँ डिफेंस का अपना वो है, अपना एक इनका टारगेट है, ठीक है। गवर्नमेंट ने कहा है कि हम लोग टर्नओवर 1.75 लाख कर, <clears throat> करोड़ तक का करेंगे 2025 तक, ठीक है। 1.75 लाख करोड़ का करेंगे हम लोग टारगेट 2025 तक। इन बातों को जरा ध्यान रखे रहिएगा। क्यों बताया जा रहा है? क्योंकि ये डेली नहीं डिस्कस करती हूँ, दो तीन चार पांच बार में एक बार डिस्कस होता है तो ये भूल जाते हो तुम लोग बार बार। मैं जब भी देखी हूँ, जब ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो फ्रिक्वेंसी कम होती है बच्चों के आंसर्स की, ठीक है। That is not a very good thing. Okay, फिर ये भी ध्यान रखिएगा कि प्रोक्योरमेंट जो है, जो बना रहे हैं, इसको हम लोग सत्तर हजार करोड़ से लेकर के एक <clears throat> एक लाख चालीस हजार करोड़ तक पहुंचाने की बात कर रहे हैं। कब तक? 2025 तक। ओके, यस, अब इसको जरा आप लोग अपने अपने ध्यान में रखे रहना। खैर, जब भी हम लोग बात करते हैं डिफेंस की, तो डिफेंस में याद रखिएगा डिफेंस मिनिस्टर आपके राजनाथ सिंह जी हैं। अगर इनके नाम को नहीं याद रखा, इनकी कड़ी निंदा कर डाले तुम लोग, ठीक है। अभी अभी ये कंगना रनौत को आशीर्वाद दिए हैं, तुम लोग भी आशीर्वाद दो उनको, भगवान उन्हें सद्बुद्धि दे। इसके साथ ही साथ में इनकी जो आपकी निर्वाचन क्षेत्र होती है, ये क्या होते हैं, ये आप लोग मुझे बताओ, ठीक है। यस, आज मेरी 7:15 पे एक क्लास है, बिल्कुल सही बता रहे हो, शुक्रिया। ओके, कल थी ये क्लास, लेकिन कल मेरी कंडीशन नहीं थी क्लास लेने वाली, पूरे दिन क्लास ले लेके ऐसी की तैसी हो गई थी मैडम की। ओके, आगे बढ़ा जाए हम लोग। फिर देखो, ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी डिमांड जो है ये मॉडेस्ट रिबाउंड शो करेगी 2021 तक। ये कहने की कोशिश क्या कर रहा है, ठीक है। <coughs> देखो ये कोशिश क्या कर रहा है कहने की आपसे। हाँ भाई, लखनऊ बता रहे हो सब लोग, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। देखो अभी अभी जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है, इन्होंने बताया कि जो ग्रोथ एक्सपेक्ट की जा रही है ये चाइना द्वारा लीड किया जाएगा, इंडिया और बाकी इमर्जिंग इकोनॉमीज द्वारा। जो हिस्टोरिक शॉक है कोविड नाइन्टीन क्राइसिस का, इसकी वजह से 2% तक ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी डिमांड में कमी देखी जाएगी, ठीक है। ऐसा आईईए का कहना है, जो कि बताया है पहला, पहली बार जो इलेक्ट्रिसिटी मार्केट रिपोर्ट है इसको लेकर के आया गया। और इन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि हमारे वहां पर जो है अभी दो परसेंट तक इलेक्ट्रिसिटी की डिक्लाइन देखी जाएगी। ये भी इन्होंने कहा है कि इलेक्ट्रिसिटी डिमांड जो है ये ग्रो करेगी तीन परसेंट तक 2021 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, इसको ज़रा आप लोग ध्यान में रखे रहिएगा। इसकी वजह से significantly this will be significantly weaker than the rebound of electricity demand of more than seven percent in two thousand and ten. ठीक है, तो देखो अभी जैसे हम लोगों के वहाँ पे कोविड आया हुआ है तो कोविड की वजह से भी बहुत सारी दिक्कतें आई हैं, बहुत कुछ देखने को मिल रहा है। इसी तरह से आपको याद होगा लेमैन ब्रदर क्राइसिस, जिसको हम लोग सब प्राइम क्राइसिस कहते हैं, जो 2008 का आया हुआ था, उसके बाद भी इकोनॉमीज को इमर्ज करने में बहुत टाइम लगा था। लेकिन बड़ी बात यह है कि इसके बाद जब इमर्ज की थी, जो इलेक्ट्रिसिटी डिमांड थी उस समय वो सात परसेंट थी। अभी की देखी जाए तो अभी बताया जा रहा है कि पहले तो दो परसेंट गिरेगी और जब ग्रोथ भी होगी तो तीन परसेंट की होगी, जो कि कंपैरेटिवली बहुत ही कम है और कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। ठीक है, ये सब कौन लेकर के आया है? ये इलेक्ट्रिसिटी मार्केट रिपोर्ट लेकर के आई है। अच्छा, इलेक्ट्रिसिटी मार्केट रिपोर्ट कौन पब्लिश किया है? आईईए ने पब्लिश किया है। अब जरा हम लोग आईईए की बात कर लें तो एक बात बताइएगा आप लोग, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी स्थित कहाँ पर होती है? सभी लोग बताना, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ये स्थित कहाँ पर होती है, कब बनाई गई थी, किसी को याद है? Keep on answering, keep on answering. Yes, देखो ये आपकी स्थित होती है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। बहुत सारे मुझे आंसर्स मिल गए हैं, लेकिन जो मैं आंसर चाहती हूँ वो मुझे नहीं मिल रहा है बस, बाकी दुनिया के बहुत सारे आंसर्स मिल रहे हैं। चलो देखो, मुझे लगता है बहुत ही आसान सा मैंने सवाल पूछा है। अब आप लोग इसको आज के उसमें लिखना, where is the head office of international agency agency. मुझे लगा था ये पूछते बिल्कुल सही सही आंसर्स मिलेंगे। ऑप्शन ले लो, पेरिस, वियना, न्यूयॉर्क या नन ऑफ द अबव। ठीक है, ये आपके ऑप्शन हैं, इसके हिसाब से आप लोग बताइएगा कि ये इस एक्चुअल एस्टैब्लिश कहाँ होता है। ठीक है, फिर ये भी याद रखिएगा, कुछ दिन पहले इन्होंने ये भी हाईलाइट किया था तीस परसेंट तक का ग्लोबल एनर्जी डिमांड में ड्रॉप आएगा, ऐसा भी इन्होंने अपनी तरफ से बताया था। ठीक है, आईईए की रिपोर्ट आई थी, ग्लोबल एनर्जी डिमांड में जो ड्रॉप आएगा ये तीस परसेंट तक हो सकता है। ठीक है, लेकिन चूंकि ये बहुत ही पुरानी बात है और फिलहाल में हम लोग को इस पर अभी इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। ओके, आइए की अगर मैं आपसे बात करती हूँ, ये आपका पेरिस में होता है और इसमें तीस मेंबर्स हैं अभी, ठीक है ना, ध्यान में रखे रहो। ये सब अच्छे क्वेश्चन है जो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तीस सदस्य हैं, पेरिस में स्थित है, सवाल आपसे बन जाएंगे। हमारे वहां पर पावर मिनिस्टर कौन है? <clears throat> देखो मैं थोड़ा थोड़ा सा धीमे धीमे आपके साथ चल रही हूँ क्योंकि स्लो जो है ना इसलिए मैं कर रही हूँ बिकॉज हम अभी जो आप लोगों की स्पीड है, बहुत सारी ऐसी जनरल बातें हैं जो आप लोग नहीं बता पा रहे हो, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को बता लेना चाहिए आराम से, ठीक है। खैर हमारे वहाँ पे जो पावर मंत्रालय है ये आर के सिंह जी देखते हैं, ठीक है, और हमारे वहाँ पे जो पेट्रोलियम मंत्रालय है धर्मेंद्र प्रधान जी देख रहे हैं। इन दोनों लोगों को जरा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा, इंपॉर्टेंट है। ओके, अगली बात आ जाती है कि आर के सिंह जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या हो जाती है, तो आर के सिंह जी की जो आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है ये क्या हो जाती है, दैट वुड बी आरा, ठीक है। ये क्या होती है, ये होती है Ara. Keep all these things in your mind, पूछ सकते हैं आपसे। फिर देखो म्यांमार की, म्यांमार की पॉल सिन वा, इन्हें रिसीव हुआ है गोल्ड एनवायरमेंटल प्राइज 2020। अब ये क्या कह रहा है, ये हमसे ये कह रहा है कि International Union for Conservation of Nature ने एशिया रीजनल ऑफिस अवार्ड किया है पॉल सिनवा को गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज 2020 एशिया के लिए। ये जो अवार्ड है ये उसको दिया जाता है जो कि सेल्फ डिटर्मिनेशन से नेचुरल रिसोर्सेज को रिजर्व करता है, कंजर्व करता है, इसके लिए दिया जाता है। पॉल जी की बात कर लें, ये को फाउंडर हैं कैरन एनवायरमेंटल और सोशल एक्शन नेटवर्क की, जो कि स्थापित हुआ था 2001 में, ठीक है। अच्छा, ये अवार्ड दिया किसने है? ये अवार्ड दिया है International Union for Conservation of Nature ने दिया है, ठीक है। इनके डायरेक्टर जनरल कौन होते हैं? डॉक्टर ब्रूनो ओबरले। और International Union for Conservation of Nature का हेड ऑफिस कहाँ होता है? Gland, Switzerland. Another thing very important इसकी, कल हम लोगों ने म्यांमार से रिलेटेड एक और चीज़ पढ़ी थी कि जो भी हम लोग के वहाँ पे ड्रग, ड्रग सब्सटेंसेस वगैरह होंगे, इनके बारे में टाइमली इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करी जाएगी। क्या किया जाएगा? टाइमली इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज किया जाएगा। तो ज़रा इन बातों को आप लोग ध्यान रखे रहिएगा, ये सब एग्जाम में आपसे बन सकते हैं। आईयूसीएन के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है और ये अभी आपसे पूछा जा सकता है। अच्छा एक बात बताओ, हाँ भाई, अब एक बात बताना मुझे कि भारत में फॉरेस्ट मैन किसको करार दिया जाता है? जब हम लोग इतनी बात कर ही रहे हैं और इन्हें नेचर के ही लिए मिला है, तो ये बताइएगा भारत में फॉरेस्ट मैन किसको कहते हो आप लोग? जल्दी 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 जल्दी। <coughs> हाँ, forest man of India Bharat में कहा जाता है जादव पेयेंग को। अब ये उसी से हल्का हल्का सा मिल रहा था, इसलिए मैंने सोचा इसकी भी बात कर ली जाए। जादव पेयेंग जी को करार दिया जाता है फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया। में भी आपसे इनके बारे में कभी कभी भी जो है पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखो एक और भी चीज, इन्हें पद्मश्री दिया जा चुका है, ठीक है, इन्हें पद्मश्री से नवाजा जा चुका है। फिलहाल हम लोग ये पढ़ रहे हैं कि आईयूसीएन ने अवार्ड दिया है म्यांमार की पॉल सीन वा को। ओके, क्या अवार्ड है? गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज 2020 एशिया के लिए दिया गया है, क्योंकि इनका जो भी अपनी तरफ से था एनवायरमेंटल और सोशल एक्शन वो जो है सराहनीय था, जिसके लिए अवार्ड दिया गया है। देने वाली संस्था का नाम है आईयूसीएन। ये स्थित होती है आपकी ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, और इसके जो डायरेक्टर जनरल होते हैं ये होते हैं डॉक्टर ब्रूनो ओबरेले, ठीक है। अगला क्वेश्चन फिर देख लो, इंडियन बैंक ने डिक्लेयर किया है आईएफआईएन अकाउंट का फ्रॉड लगभग 408 करोड़ आउटस्टैंडिंग का। देखो अभी ये जो आप लोग देख रहे हो ना, आईएफआईएन अकाउंट जो है फ्रॉड बताया गया 408 करोड़ आउटस्टैंडिंग, तो ये बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है आजकल के समय में। ओके, इंडियन बैंक ने कल की खबर है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को आईएलएफएस फाइनेंशियल सर्विस यानी आईएफआईएन इनका फ्रॉड बताया है, जिसकी आउटस्टैंडिंग ड्यूज है लगभग 408 करोड़ की। पंजाब और सिंध बैंक भी कुछ दिन पहले ही इसके बारे में बताए थे, जिनकी फ्रॉड 561 करोड़ तक की थी। ठीक है, जो स्कैम है आईएलएफएस, देखो आईएलएफएस करता क्या है, इसको जरा आप लोग ध्यान रखिएगा। आईएलएफएस बेसिकली एक कंस्ट्रक्टर का काम करता है। ठीक है, जो चीज़ें होती हैं उनको कह सकते हो आप लोग ठेके पर लेकर के और काम कराना। तो ये लोग पैसे ले लिए थे, पर इतने ये लोग कर ही नहीं पाए कि पैसों को लौटा पाए। एक जगह फ्रॉड हुआ, एक और जगह फ्रॉड हुआ, तो ये बहुत बड़ी बात है कि कंपनी टू कंपनी इनका फ्रॉड ही बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और इनके ऊपर की अभी लायबिलिटी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो इनके ऊपर की जो लायबिलिटी है वो हो चुकी है चौरानवे हज़ार करोड़ तक की, जो कि बहुत बड़ी बात है। और ये लोग उसको कोप अप करना बहुत मुश्किल हो गया। इसलिए सरकार ने क्या किया था, आईएलएफएस कंपनी एक एनबीएफसी की तरह काम करता है। ठीक है, ये क्या करता है, एक एनबीएफसी की तरह काम करता है, और कहा जाता है ये एक शैडो बैंक का काम कर रहा है। ठीक है, इनको शैडो बैंक करार दिया गया था। अब शैडो बैंक क्या है ये तुम लोग लिखना है, ये मैं कल के सेशन में आपसे पूछेंगे, क्योंकि this is a very good word shadow bank, जिसके बारे में मैं आपको कल बताऊंगी, नॉट टुडे। ये आज आप लोग सर्च करोगे। एक ही दिन में अगर मैं सब कुछ आपको बता दूंगी तो उससे आपके अंदर की जिज्ञासा कम होती है। That is not the thing जो हम लोगों को अपने सेशन में करना है। जिज्ञासा बनाए रखो, बनाए रखो, ठीक है। तो इनको शैडो बैंक भी कहते हैं। It works as an NBFC, NBFC यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, ठीक है। तो उसके तरीके से काम करता है, लोगों के काम को, कंस्ट्रक्शन के काम को ठेके पर लेकर उसको कंप्लीट करना था। आपने सुना होगा चिनानी नशरी टनल, ठीक है, चेनानी नशरी टनल के बारे में आपने सुना होगा। तो चेनानी नशरी टनल को भी बनाने का, बनाने में इनका हाथ रहा है, ठीक है। ये हमारे वहाँ की लॉन्गेस्ट, लार्जेस्ट लेंथ में आप लोग कह सकते हो, तो ये आपकी लार्जेस्ट टनल थी, और इसका नाम किसके ऊपर कर दिया गया, दीनदयाल उपाध्याय जी के ऊपर। खैर ये हमें नहीं पढ़ना, हमें आईएलएफएस की अभी कहानी देखनी है। तो इनका जो स्कैम हाईलाइट हुआ था सितंबर 2018 में आया था, क्योंकि ये कई जगह अपनी पेमेंट पे डिफॉल्ट ऑलरेडी कर चुके थे। रीजन क्या हुआ, रीजन ये हुआ था कि ये जितना ले रहे थे काम उतने हिसाब से इनकी प्रॉफिट नहीं हो रही थी या उतना ये वापस करने की क्षमता इनकी नहीं थी, तो ये डूबता ही जा रहा था। इवेंचुअली सरकार ने क्या किया कि आईएलएफएस का जो बोर्ड था इसको सुपरसीड कर दिया और इसको अपने वहाँ के कुछ अपने ऑफिसर्स के द्वारा शुरू करा दिया कि अब वो लोग इस बोर्ड को हेड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बात किसकी हो गई, ये बात हो गई हमारी आईएलएफएस की। यस ओके, चलो हेड कौन हो जाती है, पद्मजा चंद्रू, वेरी गुड। हाँ अब इन्हें कोई लोन वोन नहीं देगा, बिल्कुल सही बता रहे हो। एक बात बताना मुझे सभी लोग कि इंडियन बैंक का हेड ऑफिस कहाँ पर होता है, where is the head office of Indian Bank?
जल्दी जल्दी आंसर्स करो सब लोग। यस यस, टैगलाइन तो याद रखना योर ओन बैंक, ठीक है, tagline will be your own bank. Okay, Chennai Chennai, slow answers कर रहे हो यार, थोड़ा सा तेजी से आंसर्स किया करो। ओके, थोड़ा सा अपने अंदर की उसको जगाए रखा करो, अ, आग को। ओके, चलो अगला देख लो अब आपसे क्या बोल रहा है। कनारा बैंक ने लॉन्च किया है F X for you forex remittances के लिए। रेमिटेंस शब्द का मतलब फटाफट समझ लो, रेमिटेंस का मतलब होता है कभी भी, रेमिटेंस का मतलब होता है कभी भी आप मान लो दूसरे देश में कमा रहे हो, ठीक है, आप मान लो कमा रहे हो, अ, मलेशिया में, ठीक है, मलेशिया में कमा रहे हो और आप अपनी कंट्री में इंडिया में पैसों को भेज रहे हो, तो मलेशिया में कमाए हुए पैसों में से जो इंडिया में भेजोगे ये रेमिटेंस कही जाती है। सबसे ज़्यादा पूरे विश्व में जो रेमिटेंस रिसीव होती है ये इंडिया में ही होती है, इंडिया से ज़्यादा कोई कंट्री रेमिटेंस नहीं रिसीव करता है, ठीक है। तो अभी अभी कनारा बैंक ने लॉन्च किया है F X for you, forex remittances के लिए है आपका, और अब फॉरेक्स रेमिटेंसेस इंटरनेट बैंकिंग के जरिए भी आप लोग रिसीव कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़, अच्छी पहल इन्होंने करी है। कनारा बैंक ने इसको लॉन्च किया है, इंटरनेट बैंकिंग के जरिए आप लोग रिसीव कर सकते हो, अपना फॉरेक्स ट्रांजैक्शन भी मैनेज कर सकते हो आराम से। इसके अलावा फिलहाल में जो करंट रेमिटेंस का मॉड्यूल है ये एक्टिव है, लेकिन बाकी जो मॉड्यूल्स हैं अभी ये शुरू कर दिया गया है एफ एक्स फॉर you, इसको जब भी आप लोग इसको यूज़ करते हो तो यहाँ पे अपना रेमिटेंस तो आप लोग उसके मॉड्यूल को तो देख सकते हो जो भी चीज़ें हैं, लेकिन उसके अलावा जो बाकी सुविधाएं देने को कही हैं वो धीमे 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 एक्टिव करी जाएंगी, ठीक है। कभी भी हम लोग फॉरेक्स की बात करते हैं ना, कभी भी हम लोग बात करते हैं फॉरेक्स एक्सचेंजेस की, फॉरेन रेमिटेंसेस की, तो इन सबको देखने के लिए जो संस्था होती है ये फेमा होती है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है। तो इनके हिसाब से इनके रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए ही नए मॉड्यूल्स को बनाया गया है। कॉर्पोरेट कस्टमर्स जो है ये बना सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं अपनी एलसी एप्लीकेशंस को, इनसे रिलेटेड सारी चीज़ों को। जो भी ट्रांजैक्शन होगी जो सबमिट की जाएगी इंटरनेट बैंकिंग के जरिए, ये सीपीसीएफटी यानी centralised process centre for transaction, जहां पे जो भी अकाउंटिंग होती है और ट्रांसफरेंस होता है स्विफ्ट के जरिए, इसको सबमिट कर दी जाएगी। बेसिक रीजन ये रहेगा कोई फ्रॉड ना रहे, पूरे कस्टमर्स को सारी सुविधा मिले और सारी चीज़ रूल्स और रेगुलेशंस के अंडर चलती रहे। स्विफ्ट हम लोग बार बार देखते हैं, तो व्हाट एग्जैक्टली इज दिस, देखो इसका मतलब होता है society for world wide interbank financial टेलीकम्युनिकेशन, ठीक है। स्विफ्ट का फुल फॉर्म क्या होता है? Society for world wide interbank financial telecommunication. कभी भी एक देश से दूसरे देश में पैसे ट्रांसफर करने होते हैं तो शुरुआती दौर में इसको बनाया गया था ताकि एक बैंक जिस बैंक से दूसरे बैंक में पैसे भेज रहा हो वो एक फाइनेंशियल मैसेज यानी कि कोड को रिसीव करे और वो इधर डालेगी, तब जाके पूरी ट्रांजैक्शन कंप्लीट होती है। जो स्विफ्ट का कोड होता है या तो ये 8 डिजिट का होता है या तो ये 11 डिजिट का होता है, ठीक है। 8 या 11 क्यों कह रही हूँ, क्योंकि जो आखिरी का 3 डिजिट याद रखिएगा, या तो 8 हो सकता है या तो 11 हो सकता है, 9 10 5 3 कुछ नहीं बता सकते हो, ठीक है। जो आखिरी के 3 डिजिट होते हैं ये ऑप्शनल होते हैं और ये ब्रांच के होते हैं। तो अगर कोई अपने वहां पर ब्रांच का डिजिट रख देता है तब तो ठीक है, 11 हो गया, नहीं तो 8 डिजिट ही रहेंगे। ओके, नाउ इसका हेड ऑफिस कहाँ पर होता है? बेल्जियम में इसका हेड ऑफिस होता है। केनरा बैंक जिसने सुविधा लॉन्च करी है इनके हेड हैं फिलहाल में लिंग, लिंगम वेंकट प्रभाकर, ठीक है, एमडी सीईओ। यस, ओके, हाँ। और जो मैं कोड आपसे बोल रही हूँ ना 8 या 11 डिजिट का, यही एक जगह से दूसरी जगह तक जाता है, तभी जाके बैंक से श्योर होते हैं कि हाँ जो भी इंफॉर्मेशन, क्योंकि ये आपके कंट्री, आपका लोके कंट्री कोड रहेगा, लोकेशन कोड रहेगा, बैंक का कोड रहेगा, ये चार, इसमें 3 कोड्स होते हैं जो कि मस्ट होते हैं, जिससे कंफर्म हो जाता है कि हाँ सामने वाला बिल्कुल सही जगह से सही ट्रांसफर कर रहा है। अगर कोड में कोई भी गलती है यानी कि ये ट्रांसफरेंस सही नहीं है और ट्रांसफर को रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। सारी चीज़ों को फॉलो करते हुए केनरा बैंक ने अभी भी बनाया है। ओके, चलो अगला देख लो। रशिया ने टेस्ट लॉन्च किया है Angara A five heavy lift space rocket. देखो आप लोग सुनते होगे भारत के पास में पी एस एल वी होता है, चाइना का बहुत ज़्यादा मशहूर होता है लॉन्ग मार्च, ठीक है। तो ये सब रॉकेट होते हैं, लेकिन बेसिकली ये क्या करते हैं, ये कैरियर का काम करते हैं, यानी कि बड़ी-बड़ी मिसाइल्स वगैरह लॉन्च करनी होती हैं तो इनको यूज़ किया जाता है और इनके जरिए ही लॉन्च करते हैं बड़ी-बड़ी मिसाइल्स को, ठीक है। तो देखो पहले क्या था, पहले यूएसएसआर था, ठीक है, तो उज्बेकिस्तान, ताशकंद, इन लोगों के पास में ज़्यादा ऐसे लॉन्च पैड्स वगैरह थे। जब भी भी रशिया को कुछ लॉन्च करना होता था तो इन देशों का सहारा लेना होता था, क्योंकि बाद में यूएसएसआर टूट गया था, रशिया अलग हो गया था, सब अलग हो गए थे, लेकिन जो लॉन्च पैड्स वगैरह थे वो इन कंट्रीज में पड़ते थे, ना कि रशिया में। रशिया को बार बार इनका सहारा लेना पड़ता था, तो इस वजह से रशिया ने अंगारा सीरीज शुरू करी थी उन्नीस सौ बानवे में, और उसी अंगारा सीरीज की अंगारा ए फाइव जो है ये अभी आई है, मार्क, आ, मतलब इनको क्या किया गया, इनकी टेस्ट लॉन्चिंग की गई है। टेस्ट लॉन्चिंग में क्या किया जाएगा, चीज़ों को देखा जाएगा ये सही से जो है <clears throat> लॉन्च कर पा रही है या नहीं। जैसे आप लोग सोयूज का नाम भी पढ़ते होगे रशिया के, ठीक है। तो इनका पर्पस यही होता है। अब जरा ध्यान दो, रशिया जो है ये सक्सेसफुली टेस्ट लॉन्च किया अपनी heavy lift Angara A five space rocket को दूसरी बार। कंट्री की मिलिट्री और स्पेस ने ऐसा बताया है। ये पहला जो इनका सक्सेसफुल टेस्ट लॉन्च हुआ था ये 2014 में हुआ था और रशियन प्रेसिडेंट द्वारा इनको सराहा गया था। ए फाइव जो है इसको डिजाइन किया गया है ताकि ये Proton M heavy lift rocket को रिप्लेस कर सके। अब रशिया की स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस होती है और रॉसकॉस्मोस के हेड होते हैं मित्री रोगोजिन। इनके नाम को ध्यान रखो, एग्जाम में सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं इनसे रिलेटेड, ठीक है। Yes, keep all these things in your mind, ये आपसे एग्जाम में सवाल बना सकते हैं। चलो अगला देख लें, अब थोड़ी एक्स्ट्रा डोजेस ले लेते हैं हम लोग, ओके। अच्छा देखो, चूंकि हम लोग स्पेस की बात कर रहे हैं तो कुछ और भी स्पेस वाली चीजों को ध्यान रखे रहो। किसको किसको याद रखना, भारत, भारत गगनयान लॉन्च करने वाला है कब? <clears throat> मेरा गला बिल्कुल वो हो रहा है, थोड़ी चाय वाय भिजवा दो क्योंकि मैडम सुबह क्लास ले लेके सुबह छः बजे मॉर्निंग बहुत जल्दी है, आप लोग आते हो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है, कि आप लोग आ जाते हो इस समय भी और सुबह सुबह क्लास करते हो। I feel so good कि इतनी सुबह भी बच्चे जग सकते हैं, ये बड़ी बात है। मैं तो, मुझे तो क्लास लेनी है लेकिन आप लोग तब भी कर रहे हो, that is a good thing, I feel so blessed. देखो गगनयान लॉन्च किया जा रहा है कब? 2022 में, ठीक है। जो भारत द्वारा बनाई गई यान को स्पेस में भेजा जाएगा। इसमें जो एस्ट्रोनॉट्स होंगे, एस्ट्रोनॉट्स जो होंगे इनको ट्रेनिंग रशिया देगा और इक्विपमेंट्स की ट्रेनिंग फ्रांस देगा, ठीक है। चंद्रयान को अगले साल जो है लॉन्च किया जाएगा, ये भारत के इंपॉर्टेंट मिशन हैं, ध्यान रखे रहना, ठीक है। फिर वीनस, वीनस मिशन 2024 में कंप्लीट किया जाएगा, वीनस की सतह पर एक्सप्लोरेशन होगा, ठीक है, और इसके लिए फ्रांस हमारी मदद कर रहा है, ठीक है ना। हाँ, हमारी स्पेस एजेंसी होती है इसरो। जैसे यहाँ हमने रॉसकॉस्मोस देखा, वैसे हमारी स्पेस एजेंसी होती है इसरो, और हमारे स्पेस एजेंसी के जो आपके हेड होते हैं इनका नाम होता है के सिवान। इनको वॉन कर्मन अवार्ड कुछ दिन पहले ही दिया गया था, ध्यान में रखना सारी बातों को, ठीक है। अब चलो एक्स्ट्रा डोज की तरफ। प्रधानमंत्री जी ने स्वर्णिम विजय मशाल जो है इसको लाइट अप करेंगे आज, ताकि 50वीं एनिवर्सरी सेलिब्रेशन हम लोग कर सके इंडो पाकिस्तान वार की। चार विक्ट्री मशाल जो है इसको जलाया जाता है eternal flame national war memorial से। ये जो मशाल है ये कैरी किए जाते हैं तमाम पार्ट्स ऑफ कंट्री तक। जो छोटे छोटे विलेजेस होते हैं परमवीर चक्र, महावीर चक्र अवॉर्डीज के, उनके घरों के आसपास तक इसको ले जाते हैं, ठीक है, उनके विलेजेस के आसपास तक, ठीक है। इंडो पाक वॉर और जो इसके वो आपका लिबरेशन वार हुआ था, बांग्लादेश फ्री हुआ था, तो बांग्लादेश अपने वहां पर फिफ्टियथ इंडिपेंडेंस डे मना रहा है, जिसके लिए ये हम लोगों के जितने भी देश के शहीद हुए थे, जो भी जवान थे, उनके लिए मेमोरियल को क्रिएट कर रहा है।
ठीक है, तो ज़रा इन बातों को ध्यान रखना, अच्छी चीज़ें हैं। ओके, फिर देखो इंडिया और यूके ने मिल करके एक, अच्छा बांग्लादेश से रिलेटेड हमने काफ़ी सारे बातें कर रखी हैं। फॉर एन एग्जांपल हमने पढ़ा था कि ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट कर रहा है, करने वाला है, आगे आने वाले ग्यारह ऐसी ट्रेड अग्रीमेंट्स करेगा इंडोनेशिया और नेपाल के साथ में। फिर भूटान के साथ में इन्होंने प्रेफरेंशियल ट्रेड अग्रीमेंट किया है। ठीक है ना, इन चीज़ों को ज़रा आपने अपने दिमाग में रखे रहो, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुजीबुर रहमान जी के ऊपर आपका इकोनॉमिक क्रिएटिव अवार्ड यूनेस्को देना शुरू करेगा, पचास हज़ार डॉलर का, दो साल में एक बार इस अवार्ड को दिया जाएगा। ये सब बातें हम लोगों ने कर ली थी। ठीक है, नाउ इंडिया और यूके डेलीगेशन लेवल टॉक किया है, strengthen cooperation in different areas, trade and prosperity. ठीक है, यूके और भारत जो है आपस में समझौता किए हैं काफ़ी सारे मुद्दों पर, ताकि एक दूसरे में ट्रेड और प्रॉस्पेरिटी, डिफेंस वगैरह को क्या किया जा सके, आगे ले जाया जा सके। जैसे यूके के साथ देख रहे हैं, वैसे कल हमने पढ़ा था उज्बेकिस्तान के साथ में T W G trilateral working group में इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ों पर डिस्कशन किया था। फिर म्यांमार के साथ में ड्रग <clears throat> सब्सटेंसेस के इंफॉर्मेशन पे एक्सचेंज करने को कहा था, पैक्ट साइन किया था। यूएसए के साथ में इन्होंने न्यूक्लियर कोऑपरेशन दस साल के लिए रखने को कहा है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पे साइन किया गया है। डेनमार्क के साथ में इन्होंने एनर्जी सेक्टर में और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में साइन अप किया है। इसराइल के साथ में इन्होंने साइबर स्पेस पे साइन किया है। जापान के साथ में स्टील और कोल पे साइन, स्टील और कोल को बेहतर करने के लिए पैक्ट साइन किया है। ठीक है ना, तो इन सारी की सारी बातों को आप लोग ध्यान रखिएगा। All these things are very important, exam में सवाल बनाए सकते हैं। ठीक है, फिर देखो श्रीमत श्रीपति कंचन वाले, जिन्हें हिंद केसरी कहते थे, उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है, उनकी मृत्यु हुई है। ठीक है, उन्नीस सौ उनसठ में कंचन वाले को हिंद केसरी टाइटल दिया गया था क्योंकि इन्होंने by defeating wrestler Rustam Punjab Batta Singh at the new new high railway stadium in Delhi. ठीक है, नाम ध्यान रखो। ऐसे मैं जब भी आपसे बात करती हूँ तो बहुत जो आपके हाल फिलहाल की जितनी भी ऑबिटरीज हुई होती हैं, इन सभी की हम लोग एक साथ में फटाफट बात कर लेते हैं। ठीक है, तो जल्दी जल्दी आप लोग बता दो बाकी की कौन कौन सी ऑबिटरी है जो हम लोग को ध्यान रखना है। सर की अभी क्लास है नहीं, तो हम लोग कुछ देर तक क्लास को कैरी ऑन कर सकते हैं, है ना। सर की क्लास तो है नहीं अभी कि तुम लोग परेशान हो गए, मैडम सर की क्लास है, मैडम सर की क्लास है जाना है। तो कुछ लोगों को ध्यान रखिएगा, जैसे कि ऑबिटरी सेक्शन में मृदुला सिन्हा जी को याद रखो, ठीक है, डिएगो मैराडोना, ओके, इनके अलावा धर्मपाल गुलाटी जी को याद रखो, अब जो मैं पूछ रही हूँ वो भी बता दो। शोभा नायडू जी, हाँ चलो और बताओ दो चार लोगों का नाम और कोई, जल्दी जल्दी बताते चलो। तरुण गोगोई, वेरी गुड, ठीक है। ये सारे के सारे रीसेंट आपके वहां पर जो है सारे रीसेंट ऑबिटुअरीज वाली हैं। ओके चलो फिर देख लो भाई, दूसरी नॉन फिक्शन किताब आई है ऑथर अमीश त्रिपाठी जी के द्वारा, Dharma decoding the epics for a meaningful life. जो बुक है ये प्रैक्टिकल फिलोसॉफिकल लेसन्स जो भी है हिंदू एपिक्स द्वारा इनके बारे में बता रहा है। इसके पहले इन्होंने 2017 में अपनी एक और किताब <clears throat> जो है लॉन्च करी थी और इसका नाम क्या था? हाँ भाई, बहुत ज़्यादा ये भी फेमस हुई थी, द इमॉर्टल्स ऑफ मलूहा, ठीक है, the immortals of Meluha, okay, ये भी इन्होंने लॉन्च करी थी, अमीश त्रिपाठी द्वारा ही लिखी गई थी। फिर क्राइसिल जो हमारे वहाँ की रेटिंग एजेंसी है, इन्होंने कॉन्ट्रैक्शन रेट को कम बताया भारत की जीडीपी का, और ये कह रहा है कि जो ग्रोथ रेट होगी इंडियन इकोनॉमी की ये 7.7% तक कॉन्ट्रैक्ट करेगी, यानी जो भी ग्रोथ है उससे 7.7% तक कम देखने को मिलेगी 2020-21 के अंतर्गत। कंपेयर किया जाए तो इन्होंने जो 9% फोरकास्ट किया था सितंबर 2020, इसके पहले इन्होंने कहा था कि कॉन्ट्रैक्ट करेगी 9% तक घटेगी, लेकिन अभी उसको 7.7% तक बताया है, ठीक है। फिर रिकवरी जो है सेकेंड क्वार्टर में होगी और 2020-21 में ग्रोथ बताया जा रहा है कि 10% से हमारी कंट्री ग्रो करेगी। कुछ दिन पहले हम लोगों ने और भी ऐसी काफ़ी चीज़ों का पढ़ा था। अभी देखो एस एंड पी का भी लिखा हुआ है, एस एंड पी ने भारत की एफ आई ट्वेंटी वन की जी डी पी कॉन्ट्रैक्शन को फोकास्ट किया है 7.7%, 9% से, एग्जैक्ट वही, ठीक है। खैर एक ही चीज़ है। एक बात जरा आप लोग ध्यान रखे रहिएगा, कुछ दिन पहले हम लोगों ने ए डी बी का भी पढ़ा था। ए डी बी ने कितना बताया कॉन्ट्रैक्ट करने को? जल्दी जल्दी आंसर्स करो सभी लोग। ए डी बी ने अपने हिसाब से कितना बताया, कितना कॉन्ट्रैक्ट करेगी? हाँ भाई, यस, पहले इन्होंने माइनस नाइन परसेंट बताया था ना, अब कितना कर दिया उसको, आठ परसेंट कर दिया। ओके चलो खैर आज के लिए बहुत हो गया, बहुत देर तक हो रहा है। हाँ बेसल नॉर्म्स पे भी क्लास हो जाएंगी, ठीक है। मेरे रिलेटिव अमीश त्रिपाठी नहीं यार, मेरे कोई रिलेटिव नहीं है। यस यस, चलो अब जो है अब अपन लोग सेशन को क्या करते हैं, अब सेशन को आज बंद करते हैं, क्लोज करते हैं, फिर हम लोग कल के सेशन से मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो एक एक बार क्या कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना, साथ ही साथ में चैनल सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक ना किया हो। ओके, और कल की क्लास में मिलते हैं। अभी 7:15 पर भी एक क्लास होगी शाम में, इसको आप लोग देख लेना। जो आरबीआई ने automated bank note processing centre खोला है उसी के बारे में डिस्कशन होना है। ओके चलो।